हेलो फैंट्स वेलकम टू इंग्लिस लिटेशर फैंट्स यहां पे हम डिस्कस करेंगे जो हमारा अग्जाम हुआ था कल उसको लेकर हम रिव्यू लेकर आए हैं कि कट ओफ क्या रहने वाली है और कितनी जल्दी हमारा रिजल्ट हो डिकलेर हो सकता है तो फैंट्स इन ही सब बातों पर हम चर्चा करेंगे पहले हम वाइडली डिसकस करेंगे कि जो अन्वेस का जो पेपर था जो लिया गया था उनलाइन जो हमारा एक्जामिनेशन था उसमें जो क्यों संस्त है वो किस तरह के पूट किये गए हैं तो फैंट्स मेरे दो तिन बच्चों से बात हुई हैं जिन्होंने मेरे को पेपर के बारे में बताया कि पेपर है वो इस लेवल का आया हुआ था और इस तरह से क्यों संस पूछे गए हैं तो फैंट्स यहां पर मैंने नोट डाउन किया है आपके लिए काफी ज्यादा इंपोर्टन यह आपके लिए रहने वाला है को जो फै लिटरेचर या हम कहा सकते हैं कि जो हमारा सब्जेक्ट रहता है इंगलिस को उसके उएपर हम वाडली ॡिस्कस करेंगे कि जो पेपर है उसमें कहा से क्या कुछ फूचा गया था और किस पैट्रन से जो क्योसंस से वो रखे गए थे तो फैंट्स जो हमारे पेपर है उसम तो उसमें पहला जो पार्ट रहता है सबसे ज्यादा रहता है वह रहता है ग्रैमर का जो ग्रैमर होती है वह सबसे ज्यादा आती है कोई भी अग्जाम हो चाहे हमारा ऐच्टेट हो चाहे हमारा केवी का एठीक है यही चाए हमारे काई फिर नहोदे का हो चाहे कोई अकजाम होता है तो ग्रैमर है वह काफी भड़ा णुत करती है किसी यह काई चाहे हमारे आपर dob स्थी गैउ पूछे गए सबसे ज्यादा जो क्यों पुछे गई हैं जो हमारे जंबल संटैंस होते हैं जंबल संटैंस आप समझते होगे कि यहाँ पर हमें ऐसे टुकडो में हमारा संटैंस दे दिया जाता है A, B, C, D और इनको हमें क्या सिक्वेंस में लगाना होता है कि सबसे पहले कौन सा आएगा, B आएगा, फिर A आएगा, C आएगा, D आएगा तो यह हमारे options होते हैं और इसमें पूछा जाता है कि correct structure बना के दिखाओ, यहाँ पर जंबल संटैंस होते हैं, उनमें क्या होता है, कि यहाँ पर sentence की formation करनी होती है, तो काफी ज़्यादा questions थे, यह जंबल संटैंस से लगवग हम मान सकते हैं, 5-7 questions हमारे जंबल sentences के थे, ठी मां से friends 4-5 questions पुछे गए थे, फिर आता है हमारा voice, voice से भी friends 4-5 questions हो हमारी voice से पुछे गए थे, फिर friends अगर हम बात करें तो feeling the blanks आय थे, जिसमें हमारा कोई भी proposition हो काफी ज़्यादा पूछे गई थे, friends मैंने आपको करवाया भी था कि जो हमारे fix proposition वो काफी टाइम पूछ करता है, तो ऐसे करके हमारी proposition हो पूछी गई थी, ठीक है, फिर उसके बाद अगर हम बात करते हैं, तो friends error वाले sentence यहां पूछे गए थे, जो sentence error होता है, sentence error 6-5 questions पूछे गए थे, तो और आल यही हमारा pattern था, फिर बात कर लेते हैं, तो tense पूछे गए थे, friends, tense का क्या पुछ यहां पर हमें feel करना है, जैसे past perfect continuous tense है, या फिर आपको कोई भी tense है, उसको feel करना, जैसे past indefinite tense है, उसको feel करना, तो यहां से भी friends 3-5 questions हमान सकते हैं, इतने questions हमारे यहां से आये थे, एक जो सबसे बड़ी बात रही, friends, वो रही, classes नहीं पूछे गई, class से बिलकुल हो सकता है rare ही एक आदा question आया होगा, नहीं तो class से कोई question नहीं आया, साथ ही साच हमारे figure of speech है, वहां से भी कोई question यहां पे नहीं पूछा गया था, तो यह हमारा grammar का overview रहता है, friends, और यह structure रहेगा आपका KV का exam का, जो आपका PGT-KV exam होगा, PGT-KV का, उसमें भी इसी structure से questions डाले जाए ठीक है, friends, फिर एक और वेटेज रहता है सबसे ज़्यादा जो कि हमारे literature वाले portion में, उसको हम कहेंगे हमारा जो जो तानव friends, यह comprehension यह पूछे गए थे, ठीक है, तो comprehension पे फेंस आप एक काम करना, अपने थोड़ी से practice कर लेना, comprehension वाले portion में, और वहां पे क्या करोगे, friends, य यह जो trick बताते हैं, कि यह करना, वो करना, ऐसे नहीं करना है, बिल्कुल आपको एक बार काम माइंड से अपना comprehension है, वो पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, फिर friends, इसकी एक खासियत रही थी, कि जो अन्मियस exam है, friends, उसमें comprehension होता है, उसमें continue questions नहीं पूछी जाते हैं, जैसे एक comprehension के 5 questions पूछ लिए, वो यहाँ पी क्या हुआ था, friends, एक comprehension का एक question पूछा, और फिर आगे दूसरा questions दे दिया, वालो error दे दिया, या फिर कोई भी जंबल वर्ड वाला दे दिया, ठीक है, लेकिन यहाँ पी क्या fans आप से अलग-अलग, जैसे अब फिर 2-3 question बीच में द इस टेंजा को अगर आपने paragraph को अच्छे से read कर लिया है, तो आप easily दे पाओगे, बार-बार आपको read करने की जुरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, अब जलते हैं दूसरे part के उपर, दूसरा जो part रहता, friends, वो comprehension मैंने बता दिया, comprehension के लग-बग 20 questions आए हुए थे, friends, कि हम कह सकते हैं कि comprehension के 20 questions थे, हमारी grammar 6, फिर बात कर लेते हैं, तो friends, composition है, वहां से questions पूछे गए थे, जैसे friends, letter की formation, जैसे हमारे के वी भी भी आई है, कि letter की formation, इसमें question तो यही पूछा गया था, कि अगर आप फादर को letter लेखते हो, तो उसके ending कैसे करोगे, यूर्श ओब year father लिखोगे, फादर लिखोगे, यह only year share लिखोगे, फादर लिखोगे, तो ऐसे करके letter की formation से, लगवग दो questions पूछे गए थे, ठीक है, फिर आता है, हमारा जो report होती है, उसके उपर भी questions है, वो पूछा गया था, तो यह आपको ध्यान में रखने की जरूत है, same ही यही त एक्सरा आपका केवी को भी देखने को मिलेगा, फिर बात कर लेते हैं friends, जो कि हमारी NCRT, NCRT की बात करते हैं, तो यहाँ पे friends 11th और 12th क्लास की NCRT से लगवग 5 से 6 questions पूछे गई हैं, जिसमें हम बात करें, तो telephone conversation, the photograph, ऐसे करके the trial, ऐसे करके जो हमारे chapter और poetry दे रखी है, उससे ही पूछे गए थे, उसमें basically जो अंदर की line होती है, जो questions होते हैं, poetry के अंदर वो पूछे गए थे, ठीक है, फिर बात कर लेते हैं fans हमारा जो रहता है literature, तो England का जो literature है, या हम कह सकते हैं कि English जो literature है, वहां से question पूछे गए, फिर हमारा American, American literature में अगर हम बात करें, त पूछे गए, इंडियन राइटिंग की बात करते हैं, तो इंडियन इंग्लिज राइटिंग की अगर हम बात करते हैं, तो यहां से fans स्रोजनी नाइडू, स्रोजनी नाइडू से question पूछा गया था, फिर एक आर के नारायन, आर के नारायन, यह तो उनकी fans, यह एक character भी पूछा गया था, आर के नारायन के कोई पले से और एक जो स्टेंजा रखा गया था, वह आर के नारायन के ही पले से लिया गया था, ठीक है fans, तो यह overall हमारा English Literature का view है fans, फिर अगर बात कर लेते हैं, तो मैंने आपको बता दिया, कि इंडियन इंग्लिस राइटिंग से ती कि इंग्लिस जो हमारा सब्जेक्ट स्पेसिफिक था, एटी मार्क्स का, उसका, overall ये view रहा है fans, ठीक है, यहां कोई भी अगर आपको confusion लगता है, तो fans कमेंट बोक्स में डालना, अब बात करेंगे हमारा जो comment paper हुआ था, उसमें कहां से questions हैं हो, पूछे गई थे, तो fans वही करंट अफेर पूछा गया था, mostly जो questions थे, वो करंट अफेर के थे, एक question हमारे political से बनता है fans, ठीक है, बाकि हम कह सकते हैं कि पूरा को पूरा करंट अफेर है, जिसे ओसकर में कौन सी फिलम ने, ओसकर वार्ड जिता, ठीक है, या फिर जो जल, हर घर जल, हर घर जल, योजना है, वो कौन से राज्जे से बिलोंग करती है, ठीक है, तो ऐसे करके करंट अफेर के ही है, पदम सीरी, आब की वार 2022 का पदम सीरी, साहिते और शिक्षा में किसे दिया गया है, तो ये करके questions है, पूरा को पूरा हम कह सकते हैं कि करंट अफेर, शेलग वक 6-7 questions हमारी करंट अ सबसे ज़्यादा जो questions पूछे गए थे fans, वो पूछे गए थे when diagram से, जो हमारे when diagram होते हैं, when diagram से लगभग हम कह सकते हैं, 3-4 questions when diagram से, और direction से एक question पूछा गया था, वहीं जो हमारा alphabetical order होता है, यहां से 2 questions पूछे गए थे, और जो हमारा number system होता है, numerical होता है, number system, वहां से fans, 3 questions पूछे गए बता रही हैं, फिर बात कर लेते हैं, हमारे जो direction है, वहां से मैंने बताया आपको एक question पूछा गया था, और जो number system है, वहां से 3 questions पूछे गए, alphabetical से 2, और एक bullet relation से question हो पूछा गया था, ठीक है, इसमें अगर हम बात करें तो reasoning हो काफी easy ही हम कहेंगे, काफी moderate type की reasoning थी, इसमें जो पूरा और अगर हम paper को देखते हैं, तो जो जिये है, जो कि हमारे general awareness है, वहां से ही काफी जादा, जो question है, वो current affair के पूछनी के कारण tough लगा था बच्चों को, वाकि जो paper हो easy to moderate ही कहेंगे, ठीक है, फिर बात कर लेते हैं, फ्रेंट्स जो हमारा computer है, तो computer के काफी basic question पूछे गए थे friends, जिसमें हम बात करें, तो इसमें पूछा गया था, कि computer का mind किसे कहा जाता है, या फिर network है, उसको, वो, उसकी definition बताओ, कि network क्या है, ठीक है, ऐसे करके पूछा गया था, जो computer की memory है, उससे related, जो computer के जो parts है, जो hardware, software है, उनसे related question questions पूछे ठीक है friends, आप बात कर लेते हैं, जो teaching aptitude, तो teaching aptitude में friends, जो हमारी normal हकीबचे को हम कैसे treat करें, जो हमारी psychology हो नहीं आई थी, teaching aptitude ही पूछा गया था, वहीं friends, अगर हम language की बात करें, तो language भी जो हमारी Hindi और English language थी, वो भी काफी easy ही हम कहेंगे, उसमें जो questions थे friends, उसमें एक त था, फिर बात कर लेते हैं, तो fans यहां, जो हमारे सूद असूद, हिंदी वाली जो हमारी language है, उसमें सूद असूद पूछे गए थे, और जो हमारा, विलोम सबद, वाक्यांस के लिए, एक सबद, जो कि वक्याब के अंदर ही आता है, तो overview यही रहता, fans जो paper है, हमारा अव level नहीं था, fans, उससे ज़्यादा टफ तो हम कहेंगे, जो हमारे TGT, English का अग्जाम था, एक स्टेट का, जो कि मारे PGT से भी जी बनता है, ठीक, fans, अब बात कर लेते हैं कि cut off क्या रहनी वाली है, तो cut off की अगर हम बात करेंगे, तो 140 पलस हमारी total vacancy हैं, जिसमें जर्नल की ब vacancy जर्नल की हैं, fans, ठीक है, और overall बात करें, तो 140 पलस हमारी vacancy है, ठीक, 140 पलस, तो fans हम देखेंगे, जो पहली बार, जो हमारे 2019 में जो paper वा था, उसकी जो cut off है, fans, वो इतनी ज़्यादा नहीं गई, जो हमारे return exam है, उसकी और पलस interview की, ठीक है, तो लगबग हम कह सकते हैं कि वो जो cut off थी, वो high इतनी ज़्यादा नहीं गई थी, ठीक है, एक तो जो cut off बनाते हैं, friends, उसमें 80% तो हमारा क्या होता है, return का, 80% तो return का रेगा, जैसे माल लो, 150 का हमारा पूरा total paper है, इसमें एक बच्चे के 100 marks, तो यहाँ पे 80%, जो 80 marks हैं, वो तो हमारे return के लग फिर हमारा क्या बनता, friends, 20% हमारा किसका होता है, interview का, interview का होता है, जिसमें fans क्या पता, जैसे हमारे kv है, उसमें तो 60 marks का हमारा interview है, लेकिन यहाँ हमें पता नहीं कि जो interview है, वो कितना होगा, ठीक है, तो यहाँ पे 80, और इसमें interview को plus करके, मालो interview में, इनोंने 15 number लगा दि तो इसी वे पर हमारी cutoff है, वो लगेगी, तो fans की बार, जो हमारी cutoff है, वो हाई जाने की, हम expectation रखते हैं, विको जो fans, जो हमारा paper है, वो इतना ज़्यादा टफ नहीं था, ठीक है, तो हमारी जो पहली बार, जो हमारी cutoff, 60 to 64 point something रही थी, मालो, तो आपकी बार, जो cutoff जाए है, वो भी easy ही हम कहेंगे, moderate ही कहेंगे fans, तो यहाँ पर जो हमारी cutoff जाएगी, वो 9200 के बीच में जाएगी, तो fans यही अपडेट थी आपके लिए, इसके अलावा कोई भी information आपको चाहिए, तो fans comment box में comment करिएगा, और इसी के साथ है वे good day and best of luck.